अस्लाम अलेकोँ मैं आपने लिकाराई हूँ आज मज़ेदा चाला चाला बक्रा क्षा पूला कड़ाई चले हैं उसको स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आइल लेंगे आइल में हम जीन्यागाणी पेस्ट आइड गहीं आच्छी तरह सॉते करेंगे हम अपना मटान अपना बकरे के अफ़रा करेंगे और बकरे को अपना फ़रा ख़िस का कलर जो है पाने हो जय तो सुनी लौक कट के अट करेंगे कि बीच से दो हिस्से थिंट करेंगे तरहे त्था आधा से हमाय जो तेमाटर है वो अच्छी तहां सॉफ्ट हो जाएगा इसका छिलका रिमूफ कर देंगे फिर हम इसको मैश करेंगे इस तरह स्केन रिमूफ करने के बाद हम इस तरह से करेंगे फिर हम इसे कुछ मसाले आट करेंगे चै laz ime koy मिर्च कोटी लाल मिर्च है नमक है चैस्ट में इसके पानी आट करेंगे और पानी आट करने के बाद हम इसको आगェ जिसे पॉने घंटी के लिए पकने के छोड़ देंगे जब यह पक जाएगा तो यस तरह से होगा फिर हम इस्के अल्र दही एड़ करेंगे ज्यादा नहीं करना है वार थोड़ा सा करना है बाकी की जो गलावत है इसी से हो जाएगी मसाला एड करेंगे, कडाई मसाला रेडिमेट इससे फ्लेवर इन्हेंस होगा, खुश्भू भी आएगी फिर हम भुनाई करेंगे, अच्छी तरह पकाएंगे इसको और नमक जो है अपने टेस्ट के साफ से अपने इसको एज़स्ट करना है कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं फिर हम नमक डाल के इसको एची तरह मौनाई करेंगे मौनाई करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो जाएगा यह और जब इस तरह से हो जाएगा, भुन जाएगा मैंने एक तरफ फोला जला लिया है अब मैं इसके कोला का दम डूंगी प्यानी में हम फोला रखेंगे इस तरह से इसके बार हम इसके उपर थोड़ा सो आई डाल देंगे और इसको फिर हम फॉरन से कवर कर देंगे ताकि इसका स्मूव तो है अच्छी तरह हमारी कढाई में रच पर जाए इसके खुश्बू आ जाए अच्छे से आप यह देख सकते हैं कोला हम रिमूफ कर मिक्स करने के बाद अच्छी तरह अब हमारा यह फाइनल लुक है इसको आप सर्फ कर सते हैं रोटी के साथ नान के साथ यह मतन कोला कड़ाई बहुत मज़े की है बहुत ही मज़तार रेसिपी आपने जरूर प्राय करनी है रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें फॉलो कर अच्छी तरह गारे यह फिल ना करूंट करें यूटिब चयानल को भी सबस्क्राइब करना बूल कुल ना करें उसको भी सब्सक्राइब करें वहां भी मेरी वीडियो होती है अच्छी तरह वच किया करें थैंक्स पर वाचिंग अल्लाहफेज थांक्यू